कच्ची कैरी का सीज़न चल रहा है और हम डिफरेंट टाइप की डिश बनाते हैं कच्ची कैरी से। अगर आपने इस तरह का कुछ भी कच्ची कैरी से नहीं बनाया तो आपने कुछ भी ट्राई नहीं किया। हेलो फ्रेंड, मैं अनामिका आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल कुकिंग विद कॉन्फिडेंस में। तो आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ कच्ची कैरी से बनी हुई टेस्टी चटखारेदार खट्टी मीठी लौंजी। इसे बनाना बहुत आसान है, साथ ही साथ इसका फ़ायदा एक ये भी है कि आप इसे रोटी, पराठा, पूड़ी और चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत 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 टेस्टी लगता है और इसे बनाना तो आसान है ही। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरी आने वाली सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने लिए हैं लगभग एक केजी कच्ची कैरी और इसे मैंने अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लिया है और जो कैरी है वो एकदम कच्ची है और आप देख सकते हैं जो सॉफ्ट वाला कैरी है ना वो वाला मैंने नहीं लिया है, मार्केट से आज ही लेकर आई हूँ और इसके बाद हम आज ही इसकी बढ़िया से कैरी का लौंजी बनाने वाले हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैं कैरी को अच्छे से छील लूँगी। कैरी की जो डिफिशियंसी है वो तो आप जानते ही होंगे, कैरी में बहुत सारे फ़ायदेमंद एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, ये आँखों के लिए, डाइजेशन के लिए फ़ायदेमंद होता है और गर्मियों में हम मोस्टली कैरी का बहुत यूज़ कर सकते हैं। हम कैरी का पना बना सकते हैं, कैरी का अचार बनाते हैं, चटनी बनाते, कैरी की ढेर सारी डिशेस हम बनाकर रेडी करते हैं। तो मैंने कैरी को छील लिया है और इसी तरह से सारी कैरी को मैंने अच्छे से पील कर लिया है। इसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो जो लौंजी हम बनाते हैं उसमें किसी तरह की सेब की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी तरह से मोटा, पतला, छोटा, आप इसे एक साइज़ का कैरी को कट कर लें। तो ये देखिए इस तरह से मैंने कैरी को कट कर लिया है दो भागों में। उसके बाद मैं इसके लंबे लंबे से पीसेस कर लूँगी। ये देखिए स्लाइसेस में मैंने इसे कट कर लिया है। ये देखिए बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, एकदम पतला रखा है मैंने। इसी तरह से हम सारे हमारी जो कैरी रखी हुई है सबको कट कर लेंगे। तो ये जो गुठली है ना, मैं इसे गुठली बोलती हूँ, आपके यहाँ जो भी बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपके यहाँ भी गुठली बोलते हैं तो। तो मैंने क्या किया है, इसमें जो पल्प लगा हुआ था उसे भी इस तरह से मैंने निकाल लिया है। ये देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें सेब की कोई ज़रूरत नहीं है, आप किसी भी सेब में से कट कर सकते हैं। और इसकी जो गुठली है ना, इसे आप फेंके मत, इसे आप सुखा लें और जैसे हम दाल बनाते हैं या फिर कोई भी आप वेजिटेबल्स में इसका यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है जब भी हम किसी भी सब्ज़ी में से यूज़ करते हैं। तो हमने जो कच्ची कैरी है उन्हें अच्छे से कट कर लिया है और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस के लिए। तो मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैं डालने वाली हूँ डेढ़ कप पानी। तो ये देखिए मैंने एक कप डाल दिया है। इसके बाद मैं आधा कप पानी इसमें और डाल देती हूँ। तो जो कैरी की लौंजी है ना, वो हर कोई डिफरेंट डिफरेंट टाइप से बनाता है। जिस तरह से मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आप इस तरह से कैरी बनाएँगे तो आपकी जो कैरी का लौंजी है वो भी बन जाएगा। आपको एक साथ दो दो चीज़ों का इसमें फ़ायदा मिलेगा। मैं इसके लिए आपको आगे बताऊँगी कि आपको इसमें एक साथ दो चीज़ों का फ़ायदा कैसे मिलेगा। तो मैंने क्या किया था, पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया है, करी पत्ते डाल दिए हैं और इसके बाद करी पत्ते, तेज पत्ते डाले हैं, सॉरी। इसके बाद मैंने इसमें नमक डाल दिया है और हल्दी डाल दी है और अच्छी तरह से इसे बॉईल कर लिया है। लगभग पाँच मिनट के लिए हमें बहुत ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है, नहीं तो ये मसी मसी सा हो जाएगा। तो ये देखिए, ये बढ़िया से बॉईल हो गया है। मैं आपको चाकू की हेल्प से कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, कट गया है ना, ये इजीली कट रहा है। बस इतना ही हमें इसे बॉईल करना है। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ इस तरह से। आप चाहे तो इसे स्टेन कर लें, छान लें पूरा, और मैं इसे इस तरह से निकाल लेती हूँ एक प्लेट में सारी कच्ची कैरी को। तो ये देखिए, सारी हमारी बॉईल की हुई कैरी हमने निकाल ली है। अब आप कहेंगे कि अनामिका आपने बोला था कि एक साथ दो काम, तो ये जो पानी बचा हुआ है ना, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे, यानी कि हमारी लौंजी भी बन जाएगी और उसका जो सिरप निकला है, पानी निकला है, इसका भी यूज़ हम बाद में करेंगे। तो मैंने ले लिया है एक पैन जिसमें हम लौंजी बनाने वाले हैं। तो इसमें मैंने एक छोटा चम्मच ऑयल डाला है, बहुत ज़्यादा ऑयल का हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। इसके बाद मैंने एक छोटा चम्मच भर के जीरा डाल दिया है साबुत, आधा छोटा चम्मच से भी कम हमने इसमें मेथी दाना डाल दिया है और आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें सौंफ डाली है, आधा छोटा चम्मच से भी कम राई डाली है और आधा छोटा चम्मच मैं इसमें मंगरेला की सीड्स डाल रही हूँ। आप इसे कलौंजी भी बोलते हैं। और मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने इसे मिक्स कर लिया है, हल्का सा सौटे कर लिया है ऑयल में, दो लाल मिर्च डाल दी है। इससे हमारी जो चटनी है ना, इसमें अच्छा तीखा सा टेस्ट आएगा। और अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए, मैं इसे लगभग दो मिनट के लिए ही ऑयल में हमें इसे कुक करना है। तो ये देखिए, एक्चुअली हमें कुक नहीं करना है, बस इसे मिक्स करना है। हम पहले ही इसे बॉईल कर चुके हैं तो ये कुक हो गया है। और अब मैं डाल देती हूँ इसमें सूखे मसाले। तो एक चम्मच भर के मैं इसमें देगी लाल मिर्च डाल रही हूँ। तो देगी लाल मिर्च से इसमें कलर अच्छा आएगा, इसलिए मैंने एक चम्मच भर के डाला है। आप चाहे तो नॉर्मल लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें गरम मसाला डाला है आधा छोटा चम्मच से कम, आधा छोटा चम्मच से कम धनिया पाउडर डाला है, नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने थोड़ा सा सफ़ेद नमक डाला है और आधा छोटा चम्मच से भी कम मैंने इसमें काला नमक डाला है, क्योंकि हमने जब इसे बॉईल किया था ना तो उस टाइम भी हमने इसमें नमक डाला था।
और इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। आप अगर लाइक करें तो आप इसमें एक पिंच हींग भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए सारे मसाले में मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ गुड़ स्वीटनर के लिए। आप चाहे तो इसमें मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसमें गुड़ डाल दिया है। तो एक केजी हमारी कैरी थी, उसमें मैंने एक कप भर के गुड़ डाला है, यानी कि 250 ग्राम गुड़ डाला है। ये देखिए, और इसे हम अच्छी तरह से मेल्ट होने तक आ, मिक्स करते रहेंगे, यानी कि चलाते रहेंगे चम्मच की हेल्प से। तो ये देखिए मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। आप चाहे तो इस स्टेज में हमने जो कैरी बॉईल की थी ना, उसका जो पानी बचा हुआ है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, जिससे कि हमारे जो गुड़ है वो जल्दी से मेल्टेड हो जाए। तो ये देखिए हमारा जो गुड़ है बढ़िया से मेल्टेड हो गया है और ये देखिए लुकिंग में कितना यमी यमी और टेस्टी लग रहा है, एकदम टेम्पटिंग। मतलब आप इस सिचुएशन में भी, इस स्टेज में भी आप बिल्कुल भी सब्र नहीं कर सकते, बस आपको लगे मैं जल्दी से इसे टेस्ट कर लूँ कि ये कैसा बना है। तो ये देखिए हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है और इसके बाद मैं इसमें यानी कि मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग, अब मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मोस्टली जो लोग लौंजी बनाते हैं तो ये दो जो इंग्रेडिएंट मैंने डाले हैं इसका यूज़ बिल्कुल भी नहीं करते हैं, पर मुझे ये बेहद पसंद आते हैं, इसलिए मैंने ये दोनों इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है। यानी कि मैंने एक छोटा चम्मच खसखस डाला है और एक छोटा चम्मच भर के मैंने इसमें खरबूजे के बीज डाले हैं। ये लुकिंग में भी बहुत टेस्टी लगता है और खाने में भी। इसके बाद मैं इसमें किशमिश डाल रही हूँ। तो किशमिश और जो खसखस और हमने खरबूजे के बीज डाले हैं ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप भी इसे लाइक करें तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, यानी कि जो हमारी लौंजी है खट्टी मीठी चटकारेदार वो रेडी हो चुकी है। और अब हमने जो इसका सिरप बचा कर रखा हुआ था ना, जिसमें हमने कैरी को बॉईल किया था, अब हम इसकी बड़ी ऐसी टेस्टी सी ड्रिंक बनाएंगे। तो मैंने क्या किया है, आधा जो सिरप बचा था मैंगो का वो मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद मैंने इसमें मिश्री डाली है, आप चाहे तो इसमें शुगर का या फिर आप इसमें हनी का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच से भी कम काला नमक डाला है, जीरा पाउडर डाला है भुना हुआ और इसे मिक्स कर लिया है। इसके बाद मैं इसमें ठंडा पानी डाल रही हूँ, आप चाहे तो इसमें आइस क्यूब का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हो गया ना, हमने कैरी की लौंजी भी बना ली और साथ में उसका जो सिरप बॉईल किया हुआ बचा हुआ था पानी, उसका हमने, आप चाहे तो आम का पन्ना बोल सकते हैं या फिर आप इसे मैंगो ड्रिंक भी बोल सकते हैं। ये पीने में भी बहुत टेस्टी है, साथ ही साथ इसकी जो तासीर है वो बहुत ठंडी होती है। तो ठंडा करने के बाद आप इसे इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। I am sure ये आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो चलिए अब हमारी जो लौंजी है इसे हम निकाल लेते हैं। तो मैंने ले लिया है एक एयर टाइट कंटेनर। अगर आपके पास एयर टाइट कंटेनर नहीं है तो जो स्टील के बॉक्सेस आते हैं ना टिफ़िन, आप उसमें भी इसे रख सकते हैं। आप इसे आराम से एक मंथ तक यूजली यूज़ कर सकते हैं इसे। तो मैं इसे एयर टाइट बॉक्स में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, ये लुकिंग में कितनी टेस्टी लग रही है और जो हमने इसमें खरबूजे के बीज डाले हैं ना, वो इसमें दिख रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो ये दिखने में भी बहुत यमी और टेम्पटिंग लग रही है। तो मैंने इसे पैक कर लिया है और ठंडा करने के बाद मैं इसका ढक्कन लगाऊँगी, जिससे कि इसमें एयर नहीं बनेगा और इसमें पानी नहीं जाएगा तो ये आराम से एक दो मंथ तक हम यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आपको मेरी ये रेसिपी, मेरा ये नया आइडिया लौंजी का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करिए। और इसी तरह की ढेर सारी अच्छी अच्छी रेसिपीज़, अच्छे अच्छे आइडिया के साथ में मेरी वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जाते जाते एक कमेंट और लाइक ज़रूर करते जाइएगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, देखते रहिए मुझे, यानी कि मेरे चैनल cooking with confidence को। मिलते हैं एक नए आइडिया के साथ में नई रेसिपीज़ में। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।